नमस्कार, आदाब, न्यूज़ क्लिक के डेली राउंडअप में आपका स्वागत है। शुरू करते हैं हेडलाइन से। त्रिपुरा में विश्व हिंदू परिषद की रैली के दौरान मस्जिद पर हमला। हरियाणा में प्रदर्शनकारी महिला किसानों को ट्रक ने कुचला, तीन की मौत। और आखिर आर्यन खान को 21 दिन बाद मिली बेल। कोरोना पूरी आबादी को दोनों डोज वैक्सीन कब तक? corona update में एक दिन में 16,000 से ज़्यादा नए मामले, 733 की मौत। उत्तर त्रिपुरा जिले के पानी सागर में मंगलवार शाम को वीएचपी यानी विश्व हिंदू परिषद की एक रैली के दौरान चमटिल्ला इलाके में एक मस्जिद में तोड़फोड़ की गई और मुस्लिम समुदाय के लोगों की दो दुकानों में आग लगा दी गई। वीएचपी ने बांग्लादेश में दुर्गा पूजा पंडालों में हाल ही में हुई हिंसा के विरोध में रैली का आयोजन किया था। ये जानकारी जिले के पुलिस अधीक्षक भानुपाड़ा चक्रवर्ती ने दी। उन्होंने बताया कि पास के रोवा बाजार में कथित तौर पर अल्पसंख्यक समुदाय के तीन घरों और कुछ दुकानों में भी तोड़फोड़ की गई। एक अन्य पुलिस अधिकारी ने कहा कि तोड़फोड़ किए गए घर और दुकानें मुस्लिम समुदाय के सदस्यों की हैं और उनमें से एक की शिकायत के आधार पर यह मामला दर्ज किया गया है। आपको बता दें कि पिछले कुछ दिनों से त्रिपुरा के अलग-अलग इलाकों से सांप्रदायिक हिंसा की खबरें आ रही हैं, जिसमें मुस्लिम समुदाय के लोगों की दुकानें, मस्जिदों, घरों पर हमले किए जा रहे हैं। अब खबर हरियाणा से। किसान आंदोलन से जुड़े बहादुरगढ़ से एक दिल दहलाने वाली घटना सामने आई है। यहाँ आज यानी गुरुवार 28 अक्टूबर की सुबह तकरीबन 6 बजे एक ट्रक ने महिला किसानों को कुचल दिया। हादसे में तीन बुजुर्ग महिलाओं की मौत हो गई है, जबकि तीन की हालत गंभीर बताई जाती है। खबरों के मुताबिक ये महिलाएँ आंदोलन में हिस्सा लेकर घर जा रही थी, तभी तेज रफ्तार ट्रक ने डिवाइडर पर चढ़कर महिला किसानों को कुचल दिया। बता दें कि महज एक महीने के अंदर लखीमपुर खीरी की घटना के बाद ये दूसरा किसानों की हत्या से जुड़ा मामला सामने आया है। इससे पहले लखीमपुर खीरी जिले के तिकुनिया क्षेत्र में तीन अक्टूबर को हुई हिंसा में चार किसानों समेत आठ लोगों की मौत हो गई थी। चार किसानों की मौत कथित रूप से बीजेपी कार्यकर्ताओं को लेकर जा रहे वाहनों से कुचल दिए जाने की वजह से हुई थी। इस मामले में केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्रा के बेटे आशीष तथा 15-20 अज्ञात लोगों के खिलाफ हत्या का मुकदमा भी दर्ज हुआ है। बॉलीवुड एक्टर शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान को आखिरकार ड्रग केस में जमानत मिल गई है। बॉम्बे हाईकोर्ट ने आज 21 दिन बाद आर्यन खान को बेल दी। इससे पहले आज सुबह आर्यन खान से के साथ सेल्फी पोस्ट करने वाला कथित किरण गोसावी आज पुणे में गिरफ्तार कर लिया गया और कोर्ट में उसकी पेशी हुई। किरण गोसावी, जो खुद को प्राइवेट इन्वेस्टिगेटर बताता था, उस पर विदेश भेजने के नाम पर पैसों की हेराफेरी का भी आरोप है।
बात करें आर्यन खान मामले की सुनवाई के बारे में तो आर्यन की तरफ से पूर्व अटॉर्नी जनरल मुकुल रोहतगी पक्ष रख रहे हैं। सुनवाई के दौरान रोहतगी ने एनसीबी के हर तर्क को काटते हुए पूछा है कि किस बिना पर आर्यन को गिरफ्तार किया गया। आपको बता दें कि आर्यन खान को एक क्रूज शिप पर 2 अक्टूबर को गिरफ्तार किया गया था, जिसके बाद चार दिन न्यायिक हिरासत के बाद वे 7 अक्टूबर से जेल में ही हैं। गौरतलब यह है कि आर्यन पर ना कोई ड्रग मिला था, न ही उन्हें कोई ड्रग कंज्यूम करने का सबूत दिया था। इस बीच एनसीबी अधिकारी समीर वानखेड़े की जांच पर उठे सवालों पर आज डिवीजन बेंच में सुनवाई हुई, जिसमें उन्हें राहत दी गई है और कोर्ट ने कहा है कि तीन दिन का नोटिस देने के बाद ही समीर वानखेड़े को गिरफ्तार किया जा सकेगा। हम आपको इस पर और जानकारी देते रहेंगे। कोरोना की खबरें। भारत ने 100 करोड़ वैक्सीन डोज का आंकड़ा पार किया है, लेकिन डबल डोज अब भी सिर्फ 21 से 22 प्रतिशत आबादी को दी गई है। न्यूज़ क्लिक के इस वीडियो में सत्यजीत रथ और प्रबीर पुरकायस्थ चर्चा कर रहे हैं कि 100 करोड़ वैक्सीन डोज के मायने क्या हैं और पूरी आबादी को डबल डोज पहुंचाने में क्या-क्या चुनौतियां हैं। देखिए ये वीडियो।
हर दस फ़ीसदी बढ़ंत को हमें अगर आठ हफ़्ते लगने हैं और आज की तारीख में हमने 20-21 फ़ीसदी पूरा टीकाकरण किया हुआ है तो अपन ने कोई आंकड़े बताने की ज़रूरत नहीं है, सबके सामने है कि साल के अंत तक, जो कि अभी से दो महीने भी दूर नहीं है, कहाँ तक अपन पहुँच पाएँगे पूर्ण टीकाकरण के
चालीस परसेंट, पैंतालीस परसेंट से ज़्यादा पहुँचने की चांस नहीं है।
जी, लेकिन मैं इसके आगे जाके आपने जिस बात पे बात का निर्देश किया है उस पर आना चाहूँगा कि अपन ने 20 फ़ीसदी पूर्ण टीकाकरण किया है, लेकिन 50 फ़ीसदी से ज़्यादा एक डोज का टीकाकरण किया है। अब ये जो फ़र्क है, दुनिया में तकरीबन सबसे बड़ी मात्रा का फ़र्क है ये, एक डोज और दो डोज वाले आंकड़ों में। तो अब इस फ़र्क को जो दुनिया में सबसे ज़्यादा है उसे कई तरीकों से देख सकते हैं। एक तो यह है कि हम ज़ोर धड़ल्ले से पहले डोज के पीछे पड़े हैं, जो सरकारी व्यवस्थाएँ निस्संशय कहेंगी कि हम जितना व्यापक पैमाने पर हो सके टीकाकरण पहुंचाना चाह रहे थे, इसलिए पहला डोज पहुंचाया है, दूसरा डोज थोड़ी कम रफ्तार से पहुंचाया है। इसमें हो सकता है उसमें थोड़े बहुत इश्तेहारी मुद्दे भी हैं कि बड़े पैमाने पर कौन से आंकड़े बढ़ पाएँगे, इसकी कोई सोच रख के सरकारी व्यवस्थाएँ इसके पीछे पड़ी होंगी। लेकिन इसमें और एक मुद्दा तकनीकी तौर से जो स्वास्थ्य व्यवस्था तज्ञ हैं वो कहते हैं, वो ये है कि हमने कोविशील्ड के पहले और दूसरे डोज, कोविशील्ड टीके के पहले और दूसरे डोज के दरमियान का वक्त चौदह सोलह हफ्तों का रखा, बारह से सोलह हफ्तों का रखा हुआ है। ये दुनिया में काफी ज्यादा है। दुनिया में आम तौर से टीकों का दो डोजों के दरमियान का वक्त चार से आठ हफ्तों तक होता है। तो हो सकता है कि इस बड़ी गैप की वजह से हमारा पहला डोज का टीकाकरण जोर रफ्तार से चल रहा है, दूसरे रफ्तार का थोड़ी, दूसरे डोज का थोड़ी कम रफ्तार से चल रहा है। और इसको पुष्टि मिलती है हाल के आंकड़ों में, जहां दूसरे डोज वाले लोगों के आंकड़े बढ़ रहे हैं, पहले डोज वाले लोगों के आंकड़े कम हो रहे हैं। अब एक तौर से यह अच्छी बात है कि जिन्हें पहला डोज मिला है वो दूसरे डोज के लिए आ रहे हैं, उन्हें दूसरा डोज मिल रहा है, अच्छी बात है, उनका पूरा टीकाकरण हो रहा है। लेकिन पहले डोज वाले जो लोग हैं उनके आंकड़े अगर कम हो रहे हैं तो इसका मतलब एक तो ये हो सकता है कि काफी बड़े पैमाने पर वैक्सीन को लेकर बेचैनी है लोगों में और लोग आ नहीं रहे। दूसरा तो ये हो सकता है कि वैक्सीन के उतने डोज की उपलब्धि नहीं है और इसलिए पहले डोज वालों तक वैक्सीन पहुंच नहीं रहा। और इसलिए जो आपने पूछा कि साल के अंत तक कितने फीसदी लोगों का पूरा टीकाकरण होगा, तो उसमें जिन 50 फीसदी लोगों तक पहला डोज पहुंचा है उनमें कुछ हद तक पूरा टीकाकरण दूसरे डोज के साथ होगा, लेकिन कितने नए लोगों तक टीकाकरण पहुंचेगा उसको लेकर इन आंकड़ों से सवाल खड़े होते हैं।
और अब corona update. केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज गुरुवार 28 अक्टूबर को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में 24 घंटों में कोरोना के 16,000 से ज़्यादा नए मामले दर्ज किए गए हैं। इसके अलावा कोरोना से बीते दिन 733 मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इस बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित करीब 17,000 मरीजों को ठीक किया गया है और एक्टिव मामलों में करीब 1600 मामले सामने आए हैं। देश में कोरोना संक्रमण के मामलों की संख्या बढ़कर तीन करोड़ चालीस लाख से ज़्यादा हो गई है, जिनमें से अब तक लगभग चार लाख पचपन हज़ार लोगों की मौत हो चुकी है।
देश में कोरोना से पीड़ित तीन करोड़ पैंतीस लाख से ज़्यादा मरीजों को ठीक किया जा चुका है और एक्टिव मामलों की संख्या घटकर एक लाख साठ हज़ार रह गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की अब तक 104 करोड़ चार डोज दी जा चुकी है, जिनमें से करीब पचास हज़ार वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है। आज खबरें इतने ही। विस्तार से खबरों के लिए हमारी वेबसाइट न्यूज़ क्लिक में लॉगिन कीजिए और हमें फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम में फॉलो कीजिए। नमस्कार।